आजकल kidney की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है।
जो भी पेशेंट्स पुराने बीपी के होते हैं या डायबिटीज़ के होते हैं, जिनकी बहुत पहले से बीपी हाई रहता है या शुगर बहुत हाई रहती है और वो कंट्रोल में नहीं रहती या वो इग्नोर करते रहते हैं, तो लेटर ऑन वो जो चीज़ है वो धीरे धीरे उनकी kidney को डैमेज करना शुरू कर देती है, जिसका पता उनको बहुत बाद में चलता है और धीरे धीरे ये kidney disease डेवलप कर लेते हैं। जब आपको kidney की प्रॉब्लम होगी, आपके सबसे पहले यूरिन इफेक्ट होता है। यूरिन या तो आपका बहुत ज़्यादा आएगा या उसकी अमाउंट कम हो जाएगी, दोनों ही केसेस खराब हैं। हमने ऐसा भी देखा है कि कई बार क्रेटिनिन पेशेंट का दो ही होता है लेकिन वो एंड स्टेज तक पहुंच जाता है, और कई बार क्रेटिनिन हमारा आठ तक पहुंच गया, बहुत ज़्यादा है, लेकिन अभी वो थर्ड स्टेज पे ही होता है। डायलिसिस मैं आपको बताना चाहूँगा ट्रीटमेंट नहीं है, मैनेजमेंट है। वो आपको कुछ समय के लिए, दो दिन के लिए, चार दिन के लिए, आपको थोड़ी देर के लिए स्टेबल कर सकता है, लेकिन वो kidney को रिकवर नहीं करता है। इनफैक्ट जो kidneys हैं वो बिल्कुल काम करना छोड़ देती हैं।
नमस्कार, D5 channel Hindi के प्रोग्राम केयर योरसेल्फ में मैं वंदना आप सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। इस प्रोग्राम में हम डॉक्टर से बातचीत करते हैं, सीधी बातचीत आप तक आती है। आज हमारे साथ में मौजूद हैं स्टूडियो में Dr. Navedeep Singh Thakur, जो कि बी ए एम एस हैं और देश के आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स में, बहुत सारे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल्स में इन्होंने काम किया है। Dr. Navedeep Singh Thakur जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद आपका बहुत बहुत।
डॉक्टर नवदीप, हम देख रहे हैं आजकल kidney की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप हमें ये बताइए कि ये kidney की प्रॉब्लम क्यों होती है?
kidney kidney हमारी बॉडी का एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, जो कि हमारी बॉडी में से जो भी वेस्ट मटेरियल है उसको एक्सपेल करता है, उसको बाहर निकाल देता है हमारे यूरिन के ज़रिए। तो आजकल kidney की समस्याएं बहुत ज़्यादा हो रही हैं, जैसे आपने पूछा, तो kidney की समस्याएं कभी डायरेक्टली नहीं होती हैं, एक तरह से ज़्यादातर केसेस में हमने देखा है कॉम्प्लिकेशन डिसीज़ है ये। जैसे ज़्यादातर हमने देखा है कि जो भी पेशेंट्स पुराने बीपी के होते हैं या डायबिटीज़ के होते हैं, जिनकी बहुत पहले से बीपी हाई रहता है या शुगर बहुत हाई रहती है और वो कंट्रोल में नहीं रहती या वो इग्नोर करते रहते हैं, तो लेटर ऑन वो जो चीज़ है वो धीरे धीरे उनकी kidney को डैमेज करना शुरू कर देती है, जिसका पता उनको बहुत बाद में चलता है और धीरे धीरे ये kidney disease डेवलप कर लेते हैं। और कुछ केसेस ऐसे हैं जिसमें जेनेटिक डिसऑर्डर्स होते हैं कि जैसे पॉलीसिस्टिक kidney होती है, जिसमें आपकी किडनियों में रसौलियाँ बन जाती हैं बहुत ज़्यादा, तो वो तो एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, उसमें तो जैसे आपकी फैमिली में हो तो वो आगे बच्चों में होने की संभावना रहती है। और इसका एक और कारण है कि आजकल जैसे कुछ लोग बिना मर्ज़ी के या सेल्फ मेडिकेशन करते हैं, जैसे कहीं पे भी कोई यूट्यूब पे या कहीं पे सोशल मीडिया में देख लिया कि ये दवाई खा लीजिए या सप्लीमेंट खा लीजिए, आपकी बॉडी बन जाएगी या कोई भी चीज़। जब आप बिना डॉक्टर की कंसल्टेशन के लेते हैं तो कई बार वो चीज़ें आपके लिए नुकसानदायी होती हैं, वो आपको kidney की टॉक्सिटी करती हैं, जिसके कारण आपकी kidney डैमेज होती है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिसके कारण kidney की बीमारियां होती हैं।
जब किसी को kidney की प्रॉब्लम हो जाती है तो कैसे पता चलता है कि उसे kidney की प्रॉब्लम हुई है, क्या सिम्टम्स होते हैं?
kidney disease में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम की बात यह है कि जब तक इंसान को पता चलता है काफ़ी डैमेज हो चुका होता है। तो कुछ मैं सिम्टम्स बताने लगा हूँ, उनको ध्यान से सुनिए। देखिए, जब आपको kidney की प्रॉब्लम होगी, आपके सबसे पहले यूरिन इफेक्ट होता है। यूरिन या तो आपका बहुत ज़्यादा आएगा या उसकी अमाउंट कम हो जाएगी, दोनों ही केसेस ख़राब हैं। या पेशेंट को रात को बार बार उठ उठ के जाना पड़ेगा या उसको यूरिन आएगा लेकिन बहुत कम मात्रा में आएगा। तीसरा क्या होता है, प्रोटीन यूरिया, यानी कि प्रोटीन जो हमारे ब्लड में है वो यूरिन के थ्रू लीक होना शुरू हो जाता है। तो इसका सिम्टम है कि जो आपका यूरिन है उसमें आप देखेंगे झाग आनी शुरू हो गई है, उसमें स्मेल आती है बहुत ज़्यादा। तो ये जो अर्ली सिम्टम्स हैं जिनसे आप डिटेक्ट कर सकते हैं कि आपको kidney की प्रॉब्लम बढ़ रही है। और अगर आप ऑलरेडी पेशेंट हैं डायबिटीज़ के या ब्लड प्रेशर के, तो आपको तो अपना रूटीन चेकअप कराना ही चाहिए कि कहीं आपके बीपी या शुगर की वजह से कहीं kidney डैमेज तो नहीं हो रही।
kidney की प्रॉब्लम और कौन सी बीमारियों को जन्म देती है?
kidney की डिसीज़ देखिए ऑलरेडी एक कॉम्प्लिकेशन है। जब हम kidney डैमेज होगी तो जो हमारी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट निकलने चाहिए वो नहीं निकल पाएंगे, तो क्या होगा, हमारी ब्लड में टॉक्सिसिटी बढ़ेगी। जो जो चीज़ें एक्सपेल होनी चाहिए जैसे यूरिया है, क्रेटिनाइन है, वो बढ़ना शुरू हो जाता है, जिसके कारण फिर फ्लड जो फ्लूइड्स हैं जो वो इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं, जिसके कारण पेशेंट को बहुत ज़्यादा दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। यूरिन कम हो जाता है, सांस चढ़ना शुरू हो जाती है, पैरों में सूजन आनी शुरू हो जाती है, जैसे मैंने बताया यूरिन में झाग आनी शुरू हो जाती है या फिर यूरिन कम हो जाता है, सांस लेने में परेशानी, जी मिचलाना, उल्टी जैसा फील होना, और जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा पीले रंग की पड़ जाती है। और एक और बात, आपका एच बी बहुत नीचे गिर जाता है, क्योंकि kidney का एक काम ये भी है कि वो एरिथ्रोपोइसिस यानी कि ब्लड बनाती है। तो जब kidney डैमेज होगी तो वो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स यानी कि जो वेस्ट है उसको बाहर निकाल भी नहीं पाती है और उसके कारण वेस्ट प्रोडक्ट इकट्ठा होते हैं और आपका ब्लड भी नहीं बनता है, तो सीवियर एनीमिया होता है पेशेंट को। आप ज़रा सा चलते हैं आपको सांस चढ़नी शुरू हो जाती है। तो ये सारे सिम्टम्स होते हैं जब kidney आपकी ख़राब होना शुरू हो जाती है।
कई बार ऐसा होता है कि क्रेटिनाइन की वैल्यू बहुत कम होती है मगर फिर भी kidney की प्रॉब्लम होती है।
देखिए, क्रेटिनाइन आरएफटी जैसे kidney function टेस्ट है, रीनल फंक्शन टेस्ट है, उसका एक अच्छा मार्कर है जिससे हमें एक साइन मिल जाता है कि kidney कहीं ना कहीं डैमेज हो रही है। अब पेशेंट्स बहुत ज़्यादा कंसर्न रहते हैं क्रेटिनाइन के ऊपर, ठीक है। Creatinine is important. Creatinine सबसे पहले पता होना चाहिए क्या चीज़ है। क्रेटिनाइन हमारे मसल्स में पाए जाने वाली चीज़ है जो कि प्रोसेस करके kidney बाहर निकालती है। क्रेटिनाइन कितना बड़ा हुआ है ये इसको डिफाइन नहीं करता कि आपकी kidney कितनी डैमेज है, उसको डिफाइन करता है जीएफआर, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, यानी कि कितनी आ, कितना फ्लूइड आपकी kidney फिल्टर आउट कर देती है। तो इसकी अलग अलग स्टेजेस हैं, जैसे स्टेज वन अलग है, स्टेज वन से लेकर स्टेज फाइव होती हैं kidney disease की अलग अलग। जैसे जैसे स्टेज बढ़ती जाती है ये जीएफआर कम होना शुरू हो जाता है। हमने ऐसा भी देखा है कि कई बार क्रेटिनिन पेशेंट का दो ही होता है लेकिन वो एंड स्टेज तक पहुंच जाता है, और कई बार क्रेटिनिन हमारा आठ तक पहुंच गया, बहुत ज़्यादा है, लेकिन अभी वो थर्ड स्टेज पे ही होता है। तो इस तरह से है। तो इसमें अलग अलग स्टेजेस होते हैं। ग्रेड वन से लेकर ग्रेड थ्री तक जो है वो पेशेंट थोड़ा ईजिली होता है संभालना। ग्रेड फोर और ग्रेड फाइव, ग्रेड फाइव को ई एस आर डी यानी एंड स्टेज रीनल डिसीज भी कहते हैं, जहाँ पे जी एफ आर बिल्कुल ना के बराबर या ज़ीरो से टेन तक ही रह जाता है। तो ये स्थिति काफ़ी गंभीर हो जाती है।
खाने पीने का कितना रोल होता है kidney पेशेंट के, जब kidney की खराबी होती है या kidney में कोई प्रॉब्लम आती है तो खाने पीने का कितना रोल होता है?
देखिए, जब kidney हमारी डैमेज हुई है तो ये हमें पूरा क्लियर है कि अब फिल्ट्रेशन प्रोसेस हमारा बाध्य हो चुका है कि जो हमारे वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो इतने अच्छे से नहीं निकल पा रहे हैं। तो हमें उन चीज़ों को थोड़ा कम खाना चाहिए जो kidney को ज़्यादा डैमेज करती हैं। आप इनिशियली आप रूल आउट करवाइए कि आप कौन-कौन सी ऐसी दवाइयाँ खा रहे हैं या कौन सी ऐसी खान पान की चीज़ें अपनी डाइट में ले रहे हैं, सप्लीमेंट्स में ले रहे हैं जो कि रीनल टॉक्सिक यानी kidney के लिए बुरी हैं। तो जो भी चीज़ kidney को अफेक्ट करती है, उसकी फंक्शनिंग को अफेक्ट करती है, उसे तुरंत मात्रा में बंद करना पड़ेगा। इसमें आप हर तरह की चीज़ें खा सकते हैं, लेकिन आप बहुत ज़्यादा हाई पोटेशियम वाली चीज़ें ना खाइए। हाई पोटेशियम जैसे कि जो सिट्रस फ्रूट्स हैं, जो नींबू की प्रजाति के, जैसे नींबू, संतरा, किन्नू, मौसमी, इस तरह के फल आप ना खाइए जिनमें बहुत ज़्यादा पोटेशियम होता है। एंड हाई प्रोटीन डाइट नहीं लेनी है। यहाँ पे मैं कह रहा हूँ हाई प्रोटीन, कई पेशेंट्स में कहते हैं कि प्रोटीन बिल्कुल बंद करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। देखिए, अपने शरीर की ताकत को आपने ज़रूर बचाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा वीक हो गए, एक वीक शरीर नहीं संभाल सकता बीमारी को। आपके शरीर में ऑप्टिमम मात्रा में प्रोटीन जाना ज़रूरी है, लेकिन वो कौन सा होना चाहिए, उसमें एनिमल प्रोटीन आप बंद कीजिए। एनिमल प्रोटीन यानी दूध, दही, लस्सी या अंडा, मीट, पनीर, इन चीज़ों को आप टोटली बंद कीजिए। अब प्रोटीन आपको लेना कैसे है? प्रोटीन आप दालों से ले सकते हैं। दालों को अब जैसे साउथ इंडियन स्टाइल में बनाया था उस तरह से बनाइए, थोड़ा पतली करके, जैसे अब दाल मखनी बनाते हैं वैसे नहीं खाना आपको। तो इससे क्या होगा, वो जो प्रोटीन है उसकी डेंसिटी कम होती है और वो हमारी जो फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन है उसको पार कर सकता है। तो इस तरह से आपका प्रोटीन लेवल नॉर्मल रहेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे।
पानी का कितना रोल होता है, पानी किस तरीके से पीना चाहिए और कितना पीना चाहिए? क्योंकि कई लोग कहते हैं पाँच से सात लीटर पानी पियो, कोई कहता है kidney की पेशेंट को पानी ज़्यादा ही पीना चाहिए। तो इसमें अभी बहुत सारी भ्रांतियां बनी हुई हैं। तो आप हमें बताइए कि पानी कितना पीना चाहिए और कैसे पीना चाहिए?
देखिए, kidney disease में जैसे मैंने बताया था अलग अलग स्टेजेस होती हैं पेशेंट्स की, तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेज पे अलग अलग लेवल्स रहेंगे जिसमें पानी कितना पीना है वो डिफाइन किया जाता है। लेकिन मैं फिर भी एक जनरल बात बोलूँ कि अगर आप बिल्कुल पानी पीना छोड़ देंगे तो kidney की रिकवरी कैसे होगी? बाकी ऑर्गन्स भी हैं बॉडी में, बिल्कुल डिहाइड्रेशन में नहीं जाना है, आप कम से कम एक लीटर पानी तो ज़रूर पिएँ।
और पानी पीने का तरीका है, जब आप जो भी पानी पिएं आप उसका एक आउटपुट इनपुट और आउटपुट मेंटेन रखें। आप एक कांच का जग रख लीजिए, उस पर मार्किंग्स लगा लीजिए अलग अलग कि 100 एम एल है, 500 एम एल है, और आप उसे सुबह गर्म जितना उसमें पानी आता है उसको अच्छे से बॉईल करके ठंडा कर लीजिए, फिर उसे अपने पास स्टोर करके रख लें और सारे दिन में आपने वही पानी पीना है। एंड कभी भी आपने पानी एक साथ नहीं पीना है। आप छोटा कप लीजिए 100 एम एल के करीब, और जब भी आपने पानी पीना है बैठ के आराम से भगवान का नाम लेके ग्रेटफुल होके और धीरे धीरे पीना है, उस पानी के टेस्ट को महसूस करना है धीरे धीरे, एंड उसको एक दो मिनट लगाइए आप उस पानी को पीने में। अगर आपको दोबारा प्यास लगती है आप आधे घंटे बाद दोबारा पानी पी सकते हैं, ऐसी कोई बाध्यता नहीं है कि आप बिल्कुल ना पानी पिएं। और इस तरह से वो बहुत ज़्यादा फ्लूइड आपका बढ़ाएगा भी नहीं और आपकी आपको डिहाइड्रेशन से भी बचाएगा।
अक्सर कहा जाता है कि नारियल पानी पेट के लिए वरदान होता है, तो क्या kidney पेशेंट को नारियल पानी पीना चाहिए?
नहीं, kidney पेशेंट्स में हम मना करते हैं नारियल पानी क्योंकि पोटेशियम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जो जब पोटेशियम बढ़ता है तो वो हमारे हार्ट के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि हार्ट भी एक मसल है, तो जिसके कारण पेशेंट को गंभीर स्थिति में जा सकता है। तो अभी के लिए जैसे कोई भी पेशेंट kidney पेशेंट है तो उसको नारियल पानी तो ना ही पिए।
आयुर्वेद में kidney का क्या इलाज है? kidney प्रॉब्लम अगर किसी को है तो वो क्या कर सकते हैं, वो भी घर बैठे?
देखिए, अगर आप kidney पेशेंट हैं, आपको पता चल गया है कि अब आपके क्रेटिनिन लेवल हाई आ रहे हैं, आपका यूरिन कम होना शुरू हो गया है, आपको पता होना चाहिए आप किस स्टेज पे हैं। और आयुर्वेद में इसका बहुत अच्छा इलाज है। देखिए, एलोपैथ में तो सिर्फ इसमें आपको डायलिसिस पे डाला जाएगा, आज नहीं तो कल। डायलिसिस मैं आपको बताना चाहूँगा ट्रीटमेंट नहीं है, मैनेजमेंट है। वो आपको कुछ समय के लिए, दो दिन के लिए, चार दिन के लिए, आपको थोड़ी देर के लिए स्टेबल कर सकता है, लेकिन वो kidney को रिकवर नहीं करता है। इनफैक्ट जो kidneys हैं वो बिल्कुल काम करना छोड़ देती हैं। पर आयुर्वेद में ऐसी हर्ब्स हैं, ऐसी औषधियाँ हैं, ऐसे डाइट प्लान्स हैं जिनसे कि kidney अपने आप को रिकवर करना शुरू कर देती है और kidney को डिटॉक्सीफाई करती हैं ऐसी ड्रग्स। तो अभी मैं आपको कुछ दो हर्ब्स बताऊंगा, बहुत चमत्कारी परिणाम हमने इसके देखे हैं। सबसे पहले है पुनर्नवा। नाम से ही आपको पता है पुनर्नवा यानी कि बिल्कुल नया कर देने वाली। तो आप पुनर्नवा का काढ़ा बना के पीना शुरू कीजिए। कैसे काढ़ा कैसे बनाना है, जैसे आप पाँच से दस ग्राम पुनर्नवा का पाउडर लेंगे, एक कप पानी लीजिए, उसमें अच्छे से बॉईल कीजिए उसे, और जब वो कोसा हो जाए उसे छान के आप पी लीजिए। ये आप सुबह खाली पेट कर सकते हैं। और इसी के साथ आप गोखरू का काढ़ा ले सकते हैं। जिन पेशेंट्स में यूरिन फ्लो बहुत कम हो जाता है तो वो गोखरू का काढ़ा लेके अपना यूरिन फ्लो बढ़ा सकते हैं। इसका डायरेटिक इफेक्ट होता है, ये अच्छे से फ्लश आउट करता है फ्लूइड्स को आपकी बॉडी से। तो गोखरू और पुनर्नवा का आप जैसे ही काढ़ा लेना शुरू करेंगे आपकी kidney डिटॉक्सीफाई होना शुरू हो जाती है। और अगर फिर भी आपकी समस्याएं ज़्यादा रहती हैं तो आप ज़रूर हमसे कांटेक्ट करिए, हम आपका स्पेसिफिक एक डाइट प्लान बनाएंगे और आपको साथ में कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन देंगे जिनको आप पैरेलल ले सकते हैं अभी के लिए आयुर्वेदिक मेडिसिन, एलोपैथी मेडिसिन के साथ। और जो भी आपकी अंग्रेज़ी दवाइयाँ चल रही हैं उनको kidney पेशेंट के लिए तो एकदम से बंद ना ही कीजिए।
उनको हम देखेंगे कि कब बंद करनी है, उनको हमारी कंसल्टेशन के साथ ही धीरे धीरे करके बंद करेंगे।
जिनको kidney की प्रॉब्लम शुरू हुई है उनकी डाइट क्या होनी चाहिए?
जिनको kidney की प्रॉब्लम शुरू हुई है उनके लिए जैसे मैंने बताया कि आपने एनिमल फूड बंद कर देना अपनी डाइट में से, और कोई भी ऐसा प्री डिस्पोजिंग फैक्टर जो आपकी kidney disease का कारण बना है, जैसे ब्लड प्रेशर है या शुगर है, वो कंट्रोल में होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका शुगर के कारण नेफ्रोपैथी हुई है तो आप डायबिटीज़ का भी साथ में रिकवरी कराइए कि वो बिल्कुल आपके शुगर लेवल्स नॉर्मल रहें। अगर बीपी बहुत ज़्यादा हाई रहता है तो बीपी नॉर्मल होना ज़रूरी है। तो इसी तरह से आपको उसको नॉर्मल करने के साथ साथ डाइट में ऐसी कोई भी चीज़ ना लें जो रीनल टॉक्सिक हो, और अपनी डाइट में आप फल सब्जियां रखिए, लेकिन बस जैसे मैंने बताया सिट्रस फ्रूट्स जो नींबू की प्रजाति के हैं वो नहीं लेने हैं। और कुछ अनाज आप चेंज कीजिए, मिलेट्स आप अनाज में ले सकते हैं, जिसमें आप कोदरा ले सकते हैं, कंगनी ले सकते हैं और सवांक ले सकते हैं। इनके हमने देखे हैं kidney disease में बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। इनको आप खिचड़ी की फॉर्म में ले सकते हैं, सेमी सॉलिड फॉर्म में आप ले सकते हैं, तो इससे भी kidney के पेशेंट्स में बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और ये आपके बीपी और शुगर को भी नॉर्मलाइज करते हैं।
कहते हैं कि जो मिलेट्स होते हैं उनको बनाने के बाद में आपने दोबारा से गर्म नहीं करना होता है, तो इस इसके बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, मिलेट्स ग्रेन्स हैं, इनको आप जैसे भी बनाते हैं आप गर्म करके बनाइए, बेशक कभी भी आप किसी भी दाल सब्ज़ी के साथ इसे खा सकते हैं। हाँ, उसकी एक तरीका होता है फर्मेंटेड मिलेट, जिसको अमली कहा जाता है, उसको नहीं गर्म करना है। उसके पीछे कारण यह है कि उसमें गुड बैक्टीरियाज होते हैं। अगर आप उसे गर्म ही कर देंगे तो फिर वो उसमें जो बेनिफिशियल बैक्टीरियाज हैं आपकी बॉडी के लिए वो किल हो जाएंगे, तो उसका आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा, इसलिए हम उसको गर्म करने के लिए मना करते हैं।
इसके अलावा जो भी मिलेट्स आप काम में लेते हैं उन्हें आप दोबारा गर्म कर सकते हैं।
जी बिल्कुल।
जब किसी पेशेंट के पैर में सूजन आ जाए तब क्या करें, या फिर बॉडी में फ्लूइड इकट्ठा हो तब क्या करें?
देखिए, जैसे kidney पेशेंट्स में फ्लूइड इकट्ठा होना शुरू हो जाता है तो ग्रेविटी के कारण ज़्यादातर वो एंकल्स में, एड़ियों की तरफ इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। तो ऐसे मैं आपके पास दो तरीके मैं बता रहा हूँ जो आप घर पे कर सकते हैं। एक तो आप जैसे गर्म पानी की बाल्टी लीजिए, उसमें आप पैरों को डिप करके रखिए थोड़ी देर के लिए, 10-15 मिनट डिप करके रखेंगे तो उससे आपको लाभ मिलेगा। उसके बाद आप पैरों को, अपनी बॉडी को एक तरह से सी शेप में, सी शेप जैसे पैरों को थोड़ा ऊपर कर लिया और कंधों को भी थोड़ा ऊपर कर लिया, उस स्थिति में आप बैठ सकते हैं। उससे क्या होगा कि जो फ्लूइड इकट्ठा हो रहा है आपको पैरों में वो सर्कुलेशन में आ जाएगा, जिसके कारण आपको स्वेलिंग नहीं होगी पैरों में, तो इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा।
क्या आयुर्वेद के जरिए kidney पेशेंट बिल्कुल ठीक हो सकते हैं?
आयुर्वेद के ज़रिए kidney पेशेंट्स में बहुत लाभ मिल सकता है और जो इनिशियल स्टेजेस यानी वन टू थ्री स्टेज के होते हैं उनमें बहुत रिमार्केबल इफेक्ट्स हमने देखे हैं। और जिन पेशेंट्स का अभी डायलिसिस शुरू भी हो चुका है उनको भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो सही डाइट प्लान को फॉलो करते हैं, आयुर्वेदिक मेडिसिन को फॉलो करते हैं, तो उनकी जो डायलिसिस के इंटरवल्स हैं उनका गैप बढ़ना शुरू हो जाता है। फ़र्ज़ कीजिए आपको हफ्ते में दो बार डायलिसिस कराना पड़ रहा है तो वो धीरे धीरे बढ़ना गैप बढ़ना शुरू हो जाएगा, आपको महीने में एक बार में जाना पड़ रहा है, तो इससे भी kidney की रिकवरी होती है। और अगर इनिशियल स्टेजेस में तो, तो बहुत ही रिमार्केबल इफेक्ट्स हैं आयुर्वेदिक मेडिसिन के और जो भी हम डाइट प्लान प्रोवाइड करते हैं। अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं double eight three double seven one double zero five zero पे। मैं doctor Navedeep Singh Thakur, doctor Thakur, Moksha Ayurveda clinic Patiala से।
Dr. Navedeep, आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much. Thank you.
अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।